हेलो फ्रेंड्स, प्रीति क्लासेस में आपका स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक है DIVIDING FRACTION। मतलब हमारे डिजिट्स अगर fraction में हैं तो हम उसे डिवाइड कैसे करें। और आप इस वीडियो को पूरी देखिएगा क्योंकि इस वीडियो में आपको एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन भी मिल सकता है जो आपके लिए इम्पोर्टेंट हो सकता है। तो अगर आप वो क्वेश्चन जानना चाहते हो तो फिर आप इस वीडियो को पूरा देखना। चलिए अब स्टार्ट करते हैं अपने टॉपिक पे। हमारा टॉपिक क्या है? DIVIDING FRACTION। जैसे हमने एक एग्जांपल लिया five upon seven divided by twenty five. अभी तक आप लोगों ने डिवाइड किया होगा, नॉर्मली डिवाइड किया होगा, लेकिन fraction में डिवाइड कैसे करते हैं? जैसे हमारा ये ट्वेंटी फाइव है तो पहले हमें क्या करना होता है, इसे रेसिप्रोकल में चेंज करना होता है। और रेसिप्रोकल कैसे करते हैं वो मैंने आपको इसके पहले वीडियो में भी बताया था। जैसे ये ट्वेंटी फाइव है, पहले ट्वेंटी फाइव को किस में चेंज करेंगे? रेसिप्रोकल में। ट्वेंटी फाइव मैंने बताया था कि अगर नीचे कोई डिजिट नहीं है इसका मतलब है कि वहां पे वन है, वन ही हम उसे मानते हैं। अब ये ट्वेंटी फाइव है तो हम यहाँ पे अगर वन मान ले तो इसे रेसिप्रोकल क्या होगा? वन अपॉन ट्वेंटी फाइव। अब हम क्या करेंगे, फाइव अपॉन सेवन है, रेसिप्रोकल में जब हम चेंज करते हैं तो हमारा नेक्स्ट स्टेप होता है इसे मल्टीप्लाई में शो करना। अब ये क्या हो गया, वन अपॉन ट्वेंटी फाइव। अब हम क्या करेंगे, जब इस तरह शो करते हैं उसके बाद ये हमें मल्टीप्लाई शो कर रहा है, मतलब हमें मल्टीप्लाई करना है। फाइव इंटू वन, फाइव वन जा फाइव। अब क्या है, ट्वेंटी फाइव मल्टीप्लाई सेवन। अब क्या करेंगे हम, ट्वेंटी फाइव में सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे तो देखते हैं क्या आता है। सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव, कैरी थ्री, सेवन टू ज़ा फोर्टीन, फोर्टीन और थ्री सेवनटीन। क्या आंसर आया, वन हंड्रेड सेवेंटी फाइव। अब ये वन हंड्रेड सेवेंटी फाइव हो गया। अब हम इसे कैंसिल कर सकते हैं। कैंसिल किससे करेंगे, देखिए हमें ये कैंसिल डिजिट ऐसी चूज करनी होती है जिससे हमारा दोनों डिजिट कैंसिल हो जाए, मतलब न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों एक ही टेबल से हमें कैंसिल करना है। तो हम ये कर सकते हैं, फाइव वन जा फाइव और फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव। हमारा आंसर क्या आया, वन अपॉन थर्टी फाइव। तो ये आंसर हमारा हो गया वन अपॉन थर्टी फाइव। तो इसमें क्या हमें बताना था, DIVIDING FRACTION सॉल्व करना था। इसी तरह हम सॉल्व करते हैं। जैसे हमने सेकंड एग्जांपल यहाँ लिया है forty nine divided by seven upon nine. तो अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, फोर्टी नाइन है ये, पहले तो हम क्या करेंगे, सेवन अपॉन नाइन को रेसिप्रोकल में चेंज करेंगे और रेसिप्रोकल में चेंज करेंगे तो क्या होगा हमारा, नाइन अपॉन सेवन। अब क्या करेंगे, मल्टीप्लाई है तो मल्टीप्लाई करेंगे, फोर्टी नाइन को हम नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे और ये अपॉन क्या होगा, सेवन। अब हम सेवन से फोर्टी नाइन को कैंसिल कर सकते हैं, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन। तो अब हमारा क्या होगा, सेवन मल्टीप्लाई नाइन, सेवन नाइन जा सिक्सटी थ्री। इस तरह हमने इसे सॉल्व कर लिया। तो इसी तरह हमें DIVIDING FRACTION करना होता है। पहले रेसिप्रोकल में चेंज करते हैं, रेसिप्रोकल में चेंज करने के बाद हमें मल्टीप्लाई करना होता है और मल्टीप्लाई करने पे फिर हम कैंसिल करते हैं। और मैंने अभी ये स्टार्टिंग में बताया था कि एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन ऐड है जो आपके लिए इम्पोर्टेंट हो सकता है। वो क्वेश्चन हमारा ये है, जैसे हमने यहाँ लिखा है, एक जीके क्वेश्चन है, भारत में पिंक सिटी के नाम से किसे जाना जाता है? तो भारत में पिंक सिटी के नाम से हम जयपुर को जानते हैं, जो कि राजस्थान की राजधानी है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.